Hello friend, good morning. So आज हमारा Unit-1 का लास्ट ये वीडियो है JIDDU KRISHNAMURTI। कल से हम UNIT-3 करेंगे। सो, इसको जल्दी जल्दी कर लेते हैं। JIDDU KRISHNAMURTI शॉर्ट सा है, कुछ खास इसमें नहीं है। इसके मेनली बुक्स में दो चार लास्ट में बताऊंगी, वो आपको लिखना है, नोट डाउन करना है। एंड कुछ कुछ कीवर्ड्स है जिसको मैं अंडरलाइन कर दूंगी बस। ऑलरेडी इसके पहले जितना भी थिंकर्स का पढ़ा है वो सारे इंपॉर्टेंट है जिसको आपको याद करना है। इसमें से सिर्फ वही करना है जो मैं बोलूँगी अभी, ठीक है। मैंने लिख तो पूरा दिया, नोट्स भी पूरा प्रोवाइड कर दिया, बट इतना वास्ट रीड करने का ज़रूरत नहीं, बस समझने का है। तो समझते हैं कि JIDDU KRISHNAMURTI जो है कब बॉर्न किए थे, 11 में आंध्र मई को किए थे, 85 में आंध्र प्रदेश में, ठीक है। उनके फादर एक रिवेन्यू डिपार्टमेंट में थे। अपने शुरुआती साल के पढ़ाई में वो कहाँ ट्रेनिंग के लिए गए अपने एजुकेशन के थ्रू, ठीक है। उन्होंने एक इंडिपेंडेंट पर्सपेक्टिव डेवलप किया इंक्वायरीज़ के बारे में, के बारे में, अपने सोसाइटीज़ इन सब के बारे में। उन्होंने इस चीज़, ये पॉइंट है इम्पोर्टेंट कि उन्होंने इस चीज़ को रिजेक्ट किया कि जो टीचिंग है वो क्या है, ऐसा है जिसको पहले पढ़ना होगा और तब उसको एक्शन में लेके आना होगा, ठीक है। और वो ऐसे थे कि शुरू से वो इस बात की बात करते आए थे कि जो एजुकेशन है वो एक एजेंट की तरह की बोलते, ठीक है। यानी सिर्फ इस चीज़ का वो एजेंट नहीं है कि वो इनर रिन्यूअल हमारे अंदर को ठीक करे, जब बल्कि किस चीज़ का वो सोशल चेंज भी लेके आए, वो ये बोलते थे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा भी है क्या कि जिससे, जिसका पहले अध्ययन करना होता है और फिर कार्रवाई में अनुवाद किया जाता है। शिक्षण एक ऐसी चीज़ नहीं है, इसको क्या किया उन्होंने, खारिज किया। फिर वास्तव में उन्होंने शिक्षा के बारे में बात करते हुए अपना पूरा जीवन बिताया, जो न केवल आंतरिक नवीकरण का एजेंट था बल्कि सामाजिक परिवर्तन का भी, ठीक है। फिर अगर इन, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये समझना है। कृष्ण के मूर्ति के एजुकेशन का पर्सपेक्टिव देखें, पॉइंट ऑफ व्यू देखें, तो उनके अनुसार एजुकेशन क्या था, towards the fullest development of human being. फिर बोले उन्होंने कि सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट, ये जो अभी पढ़ेंगे ये तीन पॉइंट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें उन्होंने बोला एजुकेटिंग होल पर्सन, पूरे पर्सन को एजुकेट करो, यानी एक पर्सन का हर एक पार्ट एजुकेटेड हो, दिखना चाहिए, लगना चाहिए। Educating the person as a whole, not an assemblage of part, मतलब उस पूरे पर्सन को एज अ होल पढ़ाओ, ये नहीं कि यही थोड़ा सा थोड़ा तो एज अ पार्ट नहीं, यानी कि छोटे छोटे चीज़ों को टुकड़ा में जोड़ के नहीं, पूरा होल उसको पढ़ाओ, ठीक है। और educating the person within a whole, within a whole मतलब as a part of society के अंदर का वो पार्ट है, ह्यूमैनिटी, नेचर, इन सब के अंदर का वो पार्ट है, from, from which it is not meaningful to extract that person, जिसका मतलब उसमें से उस पर्सन को एक्सट्रैक्ट करना मीनिंगफुल नहीं हो, यानी कि वो पूरा एज अ होल पढ़े सोसाइटी। <coughs> यानी अगर हम इन तीनों पॉइंट का सीधा सीधी सार समझे तो जो JIDDU KRISHNAMURTI थे वो क्या बोलते थे, educating the person as a whole. वो होल की बात करते थे, मतलब इंसान को पूरा, मतलब होल कहने का सेंस है ना, जैसे कि इंसान में हम सच्चाई डेवलप कर दिए लेकिन उसमें लालच रह गया, हम इंसान में लालच ख़त्म कर दिए लेकिन झूठ बोलना रह गया, हम इंसान में झूठ बोलना ख़त्म कर दिए, लालच भी ख़त्म कर दिए लेकिन क्या है, डर रह गया। मतलब इस तरह के कोई भी चीज़ रहना नहीं चाहिए, वो एज अ होल पढ़ाओ, हर एक चीज़ उसके अंदर क्वालिटी होना चाहिए, हर एक चीज़ एज अ होल, छोटे छोटे टुकड़ों में नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ उन्होंने बोला, ठीक है। So it can be said that education is not about preparation for only a part of life like work, यानी कि सिर्फ वर्क के लिए नहीं करना था हमें एजुकेशन को। ओके, एजुकेशन को कैसे करना था, एजुकेशन को हमें, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एजुकेशन को कैसे करना था, एजुकेशन को हमें सिर्फ काम काज के जैसा नहीं सिखाना था, कि सिर्फ ये नहीं बनाना था कि वो अपने वोकेशंस या अपने लाइफ को अर्निंग कर सके, बल्कि उसको एज अ होल हर एक रिस्पेक्ट में, डीपेस्ट एस्पेक्ट ऑफ लिविंग, हर एक रिस्पेक्ट में living, social change, society, work, है ना, पर्सनल लाइफ, डेवलपमेंट, हर एक एस्पेक्ट में उसको एजुकेट करना था। शिक्षा पर कृष्णमूर्ति का दृष्टिकोण कहता है कि शिक्षा मनुष्य के पूर्ण विकास की ओर होनी चाहिए, फुली डेवलपमेंट, पूरे व्यक्ति को शिक्षित करना है, व्यक्ति के सभी अंग, व्यक्ति के संपूर्ण के रूप में शिक्षित करना है, एज अ होल एजुकेट करना है, भागों के संयोजन के रूप में नहीं, यानी कि सिर्फ पार्ट्स को असेंबल करके नहीं, एज अ होल सीखना है। जैसे समाज, मानवता और प्रकृति आदि के हिस्से के रूप में एक पूरे व्यक्ति के भीतर यह होना चाहिए। शिक्षा दें जिससे उस व्यक्ति को निकालना सार्थक नहीं है, ऐसा शिक्षा दें कि समाज से उस व्यक्ति बाहर नहीं निकल पाए। यानी अगर सोसाइटी है मेरा ऐसा है जहाँ कोई चोरी नहीं होता, कोई कुछ भी गलत काम नहीं होता, और वो पर्सन भी उस सोसाइटी के इंक्लूडेबल हो, ऐसा नहीं है कि उस सोसाइटी में सब अच्छा है और हम उस पर्सन को देखें और बोले अरे वो तो चोरी है, चोरी करता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। उसको उस समाज से चू अलग नहीं किया जा सके, ऐसा शिक्षा देना चाहिए। वो समाज के ही निहित होना चाहिए, उस समाज के अंदर होना चाहिए। तो यह कहा जा सकता है कि शिक्षा केवल जीवन के एक हिस्से जैसे काम के लिए तैयारी के बारे में नहीं है, बल्कि पूरे जीवन की तैयारी और जीवन के सबसे गहरे पहलू के बारे में है। ठीक है, अब इनके एम ऑफ एजुकेशन देखते हैं। तो अगर हम एम ऑफ एजुकेशन की बात करेंगे तो JIDDU KRISHNAMURTI क्या बोलते हैं कि एम ऑफ एजुकेशन कैसा होना चाहिए, जो लाइफ को समझे, जो हमें हमारे लाइफ का जो भी रहस्य है इन चीज़ों को बार बार खोजे, बाहर निकाले। ठीक है, उनका कहना था कि जो मटेरियलिस्टिक अचीवमेंट है, यानी जो हम मटेरियल को अचीव करते हैं वो क्या है, एक सोर्स है सिर्फ, लेकिन वो एम ऑफ लाइफ नहीं हो सकता। इसलिए रोल ऑफ एजुकेशन कैसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो पीपल को मटेरियलिस्टिक बना दे, ठीक है। उनका कहना था कि एजुकेशन सिर्फ ऐसा नहीं होना चाहिए जो कि क्या करे, जो कि सिर्फ ये एक्वायर करे कि सब्जेक्ट का ज्ञान क्या है, विषय का ज्ञान क्या है, बल्कि उस व्यक्ति को पूरा डेवलप करे, कंप्लीट और responsible human being, complete human being की ओर डेवलप करे। By complete education he means love and compassion, ठीक है। कंप्लीट एजुकेशन का मतलब था उसको लव एंड कंपैशन, जो कि ट्रांसफॉर्म करेगा उसके प्रेजेंट सिचुएशन को पूरी तरीके से, ठीक है, यानी बदल देगा उसका प्रेजेंट सिचुएशन को। फिर education should help to discover lasting values so that we do not merely cling to formulas और रिपीट स्लोगन्स। एजुकेशन ऐसा होना चाहिए जो हमारे वैल्यूज़ को ओवर लास्ट करे, मतलब अंतिम अंतिम तक हम उन वैल्यूज़ को पकड़ के रखें। ऐसा नहीं कि हम किसी स्लोगन सिर्फ ये नहीं हो कि रिपीट हो, सत्य का नारा है ना, या फिर हिंसा नहीं करना, ये सब सिर्फ स्लोगन ही हम रिपीट नहीं करें, इसको फॉलो भी करें। हम ब्रेक डाउन करें उन बैरियर्स को या जो भी रुकावटें उन सबको ब्रेक डाउन करें जो एक ह्यूमन बीइंग को डेवलप होने से रोकती है, ठीक है। तो ये उन्होंने बोला। फिर उन्होंने बोला कि aim of education should not weak, इतना कमज़ोर नहीं होना चाहिए वो सिर्फ वीक स्कॉलर्स प्रोड्यूस करे, टेक्नीशियंस प्रोड्यूस करे, मगर क्या करें, इंटीग्रेट करें मेन एंड वुमेन को who were free of fear, जो डर से दूर हो। For only between such human beings can there and during peace, ठीक है। तो ये उन्होंने बोला। तो हिंदी में देख लेते हैं उन्होंने क्या बोला। भौतिकवादी उप-, उपलब्धियाँ केवल क्या एक स्रोत है, ये जीवन का उद्देश्य नहीं है, इसलिए शिक्षा की भूमिका लोगों को भौतिकवादी नहीं बनाना चाहिए। क्लियर। फिर शिक्षा का अर्थ केवल विषय का ज्ञान प्राप्त करना नहीं है, बल्कि पूर्ण और जिम्मेदार मानव का विकास करना है। Complete and respectable and responsible person का डेवलपमेंट। पूर्ण शिक्षा से उनका मतलब प्रेम और करुणा से है जो वर्तमान स्थिति को उनकी समग्रता में बदल सकती है, ठीक है। शिक्षा को स्थायी मूल्य की खोज करने में मदद करनी चाहिए, ठीक है, ताकि हम ना केवल सूत्रों से चिपके रहें या दोहराएं, यानी जो सिर्फ स्लोगन्स है ना, जो भी मैंने बोला हिंसा नहीं करना चाहिए या फिर मैं तुम्हें वो सब अलग अलग तरह का सुन दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा तुम मुझे खून दो वाला टाइप्स का कोई कोई स्लोगन है, एक्चुअली इस सब में थोड़ी मैं कमज़ोर हूँ, ठीक है। तो वो सब जो स्लोगन है वो क्या है, सिर्फ उनको रिपीट नहीं करना है कि हाँ ऐसा होना चाहिए, हमेशा हमें सच बोलना चाहिए, सच बोलना चाहिए, अरे बोलो भी, सिर्फ स्लोगन रिपीट नहीं करो, ये वो बोलते थे, ठीक है। यानी राष्ट्रीय और सामाजिक बाधाओं जो भी आती है उनको तोड़ने में मदद करनी चाहिए, ऐसी शिक्षा होनी चाहिए। इसलिए वे मनुष्य के बीच दुश्मनी पैदा करती हैं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा शिक्षा तो वो क्या करेंगे, मनुष्य के बीच में एक डिस्क्रिमिनेशन, दुश्मनी ये सब पैदा कर सकती है। शिक्षा का उद्देश्य विद्वानों, तकनीशियनों और नौकरी करने वालों का उत्पादन करने के लिए कमज़ोर नहीं होना चाहिए। सिर्फ इन सब चीज़ों का प्रोडक्टिविटी नहीं कि हाँ भाई मैंने एक टेक्नीशियन बना दिया, मैंने एक विद्वान स्कॉलर बना दिया, नहीं। लेकिन ऐसा होना चाहिए कि ऐसे पुरुष और महिलाओं को एकीकृत करना, इनको वननेस करना, यूनाइट करना, जो केवल ऐसे मनुष्य के बीच और शांति के दौरान भय से मुक्त है, यानी कि इनको कोई फियर ना हो, ठीक है। अगर हम JIDDU KRISHNAMURTI के टीचर के रोल की बात करेंगे तो उनके अनुसार टीचर क्या है, प्रॉपरली इंटीग्रेटेड ह्यूमन बीइंग है, ठीक है। डील करे चिल्ड्रन से with great deal of patience और अंडरस्टैंडिंग, पेशेंस होना चाहिए। Teaching was not a technique but a way of life. Teaching एक टेक्निक नहीं होता, एक तरीका है जीने का। He further said that education is a dual responsibility of parents and teacher. और यहाँ पे इन्होंने बोला ये बात कि एजुकेशन जो शिक्षा है वो सिर्फ टीचर पे ही नहीं, पेरेंट्स की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ठीक है। तो ये सारा बात तकनीकी नहीं बल्कि जीवन का एक तरीका था। उन्होंने आगे कहा कि शिक्षा माता पिता और शिक्षकों की दोहरी जिम्मेदारी है। फिर करिकुलम की बात करें तो इफिशियंसी डेवलप करना है, इफिशियंट हो, वर्किंग हो, मतलब इफिशियंट मतलब बहुत इफिशियंसी कहते हैं ना, जैसे उस मशीन का इफिशियंसी बहुत ज़्यादा, बहुत वर्क करता है, बहुत आउटपुट देता है, तो वैसा ही डेवलप ऐसा हो जो हमें आउटपुट दे, इफिशियंट हो। हमारे पैट्रियोटिज्म को इंकरेज करे, knowledge to find the solution of problem, ऐसा नॉलेज जो हमारे प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन को खोज सके। सेल्फ एक्सप्रेशन एबिलिटी, खुद को एक्सप्रेस करने की एबिलिटी हो, अभिव्यक्त करने की। इंकरेज करें नेशनल इंटीग्रिटी और हार्मनी। क्यूरियोसिटी, बच्चों में जानने का इच्छुकता जो होता है ना वो डेवलप करे। इंटरैक्टिव रिसोर्सेज जैसे कि मेथड्स, ट्रांजैक्शन, करिकुलम जो है इंटरैक्टिव होना चाहिए। फिर प्रेज और एस्थेटिक ओपिनियन जो है स्टूडेंट में डेवलप करना चाहिए। फिर इन्होंने क्या बोला कि एजुकेशन कैसा होना चाहिए जो इंकरेज करे self observation, experience life as a whole. ये कीवर्ड इनका जरूर याद रखना, एज अ होल की बात JIDDU KRISHNAMURTI ने ही की थी, ठीक है। But to go above and beyond to discover the real. अभी हिंदी में है, सबसे पहला कार्य कुशलता विकसित होना चाहिए, देशभक्ति को बढ़ावा देना चाहिए, समस्याओं को हल खोजने के लिए पाठ्यक्रम को ज्ञान देना चाहिए, पाठ्यक्रम छात्रों में आत्म आत्म अभिव्यक्ति की क्षमता विकास करना चाहिए, राष्ट्रीय अखंडता और सद्भाव को प्रोत्साहित करना चाहिए। फिर पाठ्यक्रम में छात्रों की जिज्ञासा भरनी चाहिए। लेन देन करते समय तरीकों के लिए इंटरैक्टिव संसाधन, यानी जो भी हम इंटरेक्शन करते हैं, जो भी क्लासरूम टीचिंग मेथड होता है वो इंटरैक्टिव होना चाहिए। फिर पाठ्यक्रम छात्रों में प्रशंसा और सौंदर्यवादी राय विकसित करने में सक्षम होना चाहिए। तो ये सारा कुछ होना चाहिए, ठीक है।
अब यहाँ पे ख़त्म हो गया फ्रेंड JIDDU KRISHNAMURTI, जिसका कीवर्ड्स क्या क्या है सिर्फ वो मैं एक बार लिख देती हूँ। इतना कुछ याद करने का ये तो सब में करिकुलम मोस्टली सबका एक ही जैसा होता है, बस याद रखना है ये education as a whole, as a whole इनका सबसे बड़ा कीवर्ड है JIDDU KRISHNAMURTI का, ठीक है। ये एज अ होल की बात करते हैं, फाइन। दूसरा अगर बोले हम लोग तो ये जो है, अ, JIDDU KRISHNAMURTI जो है वो बोलते थे कि टीचिंग कोई एक्ट, ये नहीं कि हमको पढ़ के पढ़ाएँगे और तब उसका एक्शन, नहीं, टीचिंग क्या है, एक वे ऑफ लाइफ है, फाइन, ये वो बोलते थे। फिर और देखिए अगर हम लोग तो जो JIDDU KRISHNAMURTI थे उनका कुछ बुक्स था जो आप लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने इसमें नहीं लिखा है, आप लिख लो, ठीक है। तो पहला बुक जो JIDDU KRISHNAMURTI का था वो है क्या, सबसे पहला द, एक मिनट मैं पूरा क्लीन करके फिर से वन बाय वन लिखती हूँ। सबसे पहला है the awaken of intelligence. Friends इस बुक को क्यों मैं लिखवा रही हूँ, क्योंकि अवेकनिंग हम लोग कहाँ पढ़े हैं, आजकल हम लोग विवेकानंद में ज़्यादातर पढ़े हैं, है ना, अवेकनिंग या फिर औरोबिंदो में। तो हम लोग ये अवेकन देखकर कंफ्यूज हो सकते हैं एंड ये पूछा हुआ है फिलोसफी में, ठीक है, तो इसीलिए ये बुक को याद रखना। सबसे पहले मैंने इसीलिए ये लिखा है the awakening of, the awakening of intelligence, ठीक है। दूसरे बुक की बात करें तो दूसरा क्या है हमारा, फ्रीडम फ्रॉम द नोन। और ये भी इनका कीवर्ड भी था, वो बोलते थे कि हमें डर से दूर रहना है, चीज़ों को जानना है, फ्रीडम फ्रॉम द नोन। तीसरा फर्स्ट एंड लास्ट फ्रीडम, ये हम लोगों से पूछा हुआ है, फर्स्ट एंड लास्ट फ्रीडम। इनका और कुछ ऐसा नहीं आता स्पेसिफिकली, बुक का नेम ही आता, तो ये याद रखना है। टोटल फ्रीडम ये याद रखना है। एंड द फिफ्थ वन क्या है, द बुक ऑफ लाइफ।
ये बुक आपको याद रखना है। सबसे पहला awakening of intelligence, freedom from known, first and last freedom, total freedom और द बुक ऑफ लाइफ। तो तीन बुक तो फ्रीडम से ही रिलेटेड है और अभी तक हम लोग जो भी पढ़े होते हैं उनमें कोई भी फ्रीडम से रिलेटेड नहीं है। फिर दूसरा क्या, अवेकनिंग ऑफ इंटेलिजेंस और last the book of life, ठीक है। तो I hope ये आप लोगों ने लिख लिया होगा, मैं रब कर रही हूँ। चलो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट, जो कि है PAULO FREIERE, ठीक है। इनका भी कुछ खास मैंने नहीं लिखा, छोटा छोटा सा है। सबसे पहले इनका एम ऑफ एजुकेशन क्या था कि education to break the culture of silence, मतलब जो शांति या मौन है इसकी संस्कृति को तोड़ना, ताकि वे पूरी तरह से मानव बनाने के लिए, है ना, को अपने आप उनके संरक्षण कर सके, ठीक है, अपने आप को कॉन्सेटाइज कर सके, साइलेंस को तोड़ना, ऑप्रेस करना, ब्रेक। तो इसलिए इनका मेजर वर्क था क्या, इनके लिए सबसे बड़ा ये पेडागॉगी ऑफ ऑप्रेस जो है सबसे बड़ा कीवर्ड है। और इस pedagogy of oppress, pedagogy of liberation, pedagogy of freedom, मतलब ये पेडागॉगी से रिलेटेड जो भी इनका कीवर्ड है सब है। तो pedagogy of oppressed, pedagogy of liberation, pedagogy of freedom, pedagogy of city, ये सब इनका कीवर्ड था। फिर ये चाहते थे कि कल्चरल एक्शन हो for freedom education for consciousness और pedagogy in process the politics of education in culture power and literacy, यानी कि शिक्षा चेतना के लिए स्वतंत्रता, शिक्षा के लिए क्रियात्मक शिक्षा, संस्कृति, उदारवादियों की शिक्षा शास्त्र, स्वतंत्रता की शिक्षा शास्त्र और शहर का शिक्षा शास्त्र। फिर इनका और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट था। सबसे पहले डायलॉग, ये बोलते थे कि हम कोई भी एजुकेशन करना है तो डायलॉग के मेथड से करो, डायलॉग एक कोऑपरेटिव एक्ट। इसमें जितना भी मैंने लिखा है ना PAULO FREIERE, वो सब आपको याद रखना है, मैंने वही वही पॉइंट लिखा है, ठीक है। फिर वो प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन की बात करते थे, जो कि बैंकिंग सिस्टम का सॉल्यूशन है। मतलब वो कहते थे कि हम लोग को पहले एजुकेशन जो था ना, जो बोला गया वो हम सुनते थे और सुनते थे, गलत सही सब सुनते थे। तो वो क्या था, बैंक में कैसा होता है, आइए पैसा लीजिए और जाइए, वही चीज़ था, आइए ज्ञान लीजिए और निकलिए। तो उस चीज़ के लिए उन्होंने बोला कि हमें प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन करना चाहिए, हमें जहाँ प्रॉब्लम आ रहा है वहाँ पोज प्रॉब्लम सामने रखो, डायलॉग वे में करो। तो इसीलिए उन्होंने प्रॉब्लम पोजिंग एजुकेशन की बात की। वो क्या था, सॉल्यूशन ऑफ बैंकिंग सिस्टम, यानी वो किसके अपोज थे, वो बैंकिंग सिस्टम के अपोज थे। एजुकेशन एज अ कम्युनियन, यानी एजुकेशन ऐसा होना चाहिए जहाँ हम अपने सोच और विचार को बदल सके। एजुकेशन फॉर लिबरेशन, लिबरेशन का मतलब टीचर और लर्नर दोनों का हाँ एक ही प्लेटफॉर्म पे हो, दोनों अपने आप को फ्री समझे और अपने पॉइंट ऑफ व्यू को रखने के लिए फ्री हो, ठीक है।
फिर pedagogy was considered in agreement with the anti-capitalist and anti-imperialist movement throughout the world, ठीक है। एंटी कैपिटलिस्ट और एंटी इंपीरियल मूवमेंट की उन्होंने बात की थी, यानी समाजवाद और इन सब के जो भी मूवमेंट्स था उसकी बात की थी। फिर टीचर यहाँ पे बात करता है और स्टूडेंट लिसन करता है और साथ ही साथ अपने प्रॉब्लम को भी रखता है। एजुकेशन का मतलब यहाँ पे नोइंग है, चीज़ों को जानना है, चीज़ों को रटना नहीं है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ PAULO FREIERE में था, ठीक है। तो छोटा सा ही था PAULO FREIERE, बस इसमें क्या याद रखना, पेडागॉजी याद रखना है, बैंकिंग सिस्टम के अपोज था ये याद रखना है, प्रॉब्लम पोजिंग को बात की थी अगर बैंकिंग सिस्टम को हटाना है तो। फिर और क्या इन्होंने बात किया था, फिर इन्होंने बात किया था डायलॉग एक कोऑपरेटिव एक्टिविटी है, एक्सचेंज की बात करते हैं और एजुकेशन को क्या बोलते हैं, नोइंग प्रोसेस है, ठीक है। तो ये सारा इन्होंने स्पेसिफिकली इन सब चीज़ों पे इन्होंने बात की थी, क्लियर। अब अगर हम थोड़ा सा और एक दो चीज़ देख लें जो और थे दो हमारे, ठीक है, वो कौन थे? पहला तो मैरी वोल्स्टन और नेल NODDINGS है, इसको भी मैंने नहीं लिखा है, इसका बस चूँकि देखो जो मैंने एज ए Jrf करा था, जितना जितना पॉइंट याद किया था ऑनेस्टली उतना ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि हम लोग उतना याद रखना भी तो चाहिए ना, सब तो पढ़ते हैं लेकिन याद रखना चाहिए। हाँ लास्ट में टाइम बचेगा तो आ, आपके पास ऑलरेडी बहुत सारा मटेरियल्स होता है, वहाँ से थोड़ा सा एक बार रीड कर लेना, लेकिन जितना मैंने बताया है उतना मोर देन सफिशिएंट है। एक चीज़ और PAULO FREIERE में बताते थे, PAULO FREIERE ना लर्निंग सर्कल की बात करते थे। लर्निंग सर्कल का मतलब है, लर्निंग सर्कल्स में वो बोलते थे कि प्रॉब्लम पोजिंग होना चाहिए, हम अपने सामने प्रॉब्लम रखें, क्रिटिसाइज डायलॉग यानी डायलॉग एक्टिविटी रखें, सॉल्यूशन पोजिंग सॉल्यूशन भी सामने रखें, और प्लान ऑफ एक्शन क्या वो भी रखें। यानी यही, यही जो अभी पॉइंट ऑफ व्यू उसी को लर्निंग सर्कल पे बात किया, जहाँ पे अब इसको कैसे ये सब कर सकते हैं, तो डे टू डे लाइफ में डिस्कशन करें, एक दूसरे के वॉइस को, एक दूसरे के बातों को इक्वल वेटेज दे, ठीक है, थीम जनरेट करें कि आज इस पे एक्शन होने वाला है, एक्शन करें, उसको रिफ्लेक्शन करें, प्रैक्टिस करें कि फिर से उसको देखें, तो ये चीज़ करें, ठीक है, PAULO FREIERE में था। अब थोड़ा सा नेल NODDINGS की बात कर लेते हैं। तो नेल NODDINGS का जो मेन एम था, सबसे बड़ा एम जो नेल नॉडिंग का था वो क्या था, वो केयरिंग, ठीक है, केयरिंग था, वो लवेबल पर्सन थे। वो कहते थे कि फ्री डिस्कशन होना टॉपिक का, जैसे कि वॉर हो गया, पो-, पोवर्टी हो गया, क्राइम हो गया, इन सबको ऑनेस्टी के साथ इन सब के स्टोरीज़ को सामने लाया जाए, प्यार से, केयर से, ठीक है। वो बोलते थे करिकुलम कैसा होना चाहिए, बच्चों के अनुसार होना चाहिए, ठीक है।
उनका सबसे बड़ा थीम ही क्या था? केयर, ठीक है। उनका कहना था कि टू बी केयर, केयर करो अगर केयर चाहते हो तो, ठीक है। तो ये सारा बात उन्होंने की थी अपने, यानी सारा कुछ उनका मोस्टली केयर से इन्वॉल्व था, तो ये ध्यान में रखना। अब इन्होंने ना जो है मतलब कह सकते हैं इनका की एलिमेंट्स की अगर बात करें तो ये बोलते थे पहला प्रैक्टिस करो। किसको प्रैक्टिस करो? एथिकल केयर को। यानी अगर हम केयर कर रहे हैं बी के लिए तो बी भी केयर करे मेरे लिए, ठीक है। यानी अगर ए बी का केयर कर रहा है तो ए को परफॉर्म भी करना होगा किसकी तरह? इसकी तरह, ठीक है। और जब ऐसा होने लगा कि दोनों एक दूसरे के लिए केयर कर लेंगे तो क्या क्लियर हो जाता है? कंफर्मेशन हो जाता है कि हाँ भाई केयर हो रहा है। बी ये रिकॉग्नाइज कर लेता है कि ए किसके, ए उसके लिए केयर कर रहा है, ठीक है। एंड चौथा क्या हो जाता है? एथिक्स ऑफ केयरिंग, ये हो जाता है एथिक्स ऑफ केयरिंग, क्लियर। तो यही चीज़ उन्होंने अपने जो है की कंपोनेंट में बोला था, ठीक है। क्या फिर से मैं एक्सप्लेन कर दे रही हूँ। सबसे पहला प्रैक्टिस, क्या प्रैक्टिस करना है? एथिक्स केयर को, एथिकल केयर को प्रैक्टिस करना है, यानी ए बी के लिए केयर करे, बी के अकॉर्डिंग परफॉर्म करे, ठीक है। तीसरा कंफर्मेशन होता है जहाँ पे बी को लगने लगता है कि हाँ ए मेरा केयर कर रहा है, वो ऐसा बोले, ठीक है। और चौथा लास्टली क्या होता है? एथिक्स ऑफ केयरिंग, फिर ये केयरिंग का एथिक्स हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी फॉर्मूला या स्लोगन का कोई प्लेस नहीं होता, ठीक है। तो ये सारे नेल नॉडिंग्स के अंदर था। अब नेक्स्ट बात करते हैं MARRY WOLSTONECRAFT, इनको मदर ऑफ फेमिनिज्म बोला जाता है, मदर ऑफ फेमिनिज्म, ठीक है, मदर ऑफ फेमिनिज्म। और सबसे बड़ा कीवर्ड इनके लिए विंडिकेशन ऑफ राइट वुमेन। उनके अनुसार एजुकेशन क्या था? इसेंशियल एलिमेंट था सोसाइटी के पीपल के लिए, ठीक है। वो कहती थी कि वुमेन जो इन्फीरियर नहीं है नेचुरली, उनको बनाया गया, उनको ऐसा किया गया है कि वो इन्फीरियर हो गई हैं। क्यों? क्योंकि उनको एजुकेशन नहीं दिया गया, वो लैक ऑफ एजुकेशन के कारण उनके वो स्पेशल एम्फेसिस दिए कि इस पर गर्ल्स एजुकेशन पे, ठीक है। उनके अनुसार मेन वुमेन इक्वल, वुमेन को एजुकेशन मिलना चाहिए, प्रोटेक्शन इन लॉ मिलना चाहिए, ये सारा कुछ मिलना चाहिए, ठीक है।
तो ये सारा MARRY WOLLSTONECRAFT का कीवर्ड है। तो बस इतना इतना याद रखना है, जो जो मैंने बोला है उसको लिख लेना है। बाकी में मैं इसको भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पढ़ा सकती हूँ, लेकिन ज़रूरत ही नहीं, जिसको जितना ज़रूरत है उतना पढ़ो, जितना डीप पढ़ना है जिसको उसको उतना डीप, जिसको जितना कम डीप पढ़ना है उसको उतना डीप पढ़ो, ठीक है। So thank you, like comment share and subscribe. And कल से हम लोग UNIT-3 स्टार्ट करेंगे। हो सकता है मैं कल वीडियो नहीं बनाऊँ क्योंकि अभी UNIT-3 का कंटेंट प्रिपेयर कर रही हूँ, तो अगर कल का क्लास का कंटेंट बन जाता है तो कल लूँगी क्लास, नहीं तो फिर कल के गैप के बाद से क्लास लूँगी। कल अगर होगा ऐसा तो कल मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाला सेशन कर दूँगी, ठीक है। So thank you and have a nice day.